Assalamu alaikum students, you know we started chapter 3 of integration. Now in this video we discuss about exercise 3.2 part 4. How to solve integral of logarithmic function. तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपने करना है चैनल को like, subscribe and press on bell icon for more updates. सबसे पहले स्टूडेंट्स देखें कि आप लोगों ने logarithmic function का डेरिवेटिव किस तरह लिया था। देन हम देखेंगे कि इंटेग्रल ऑफ logarithmic function किस तरह लेना है। आप लोगों ने सिर्फ थोड़ा सा रिमेंबर करना है डेरिवेटिव को और देन उससे रिलेट करते हुए इंटेग्रल को सीखना है। तो चलते हैं हम अपनी आज की वीडियो की तरफ। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे मैंने कुछ जनरल फॉर्म में लिखा हुआ है कि डेरिवेटिव किस तरह लेना है। देन मैं आप लोगों को बताऊंगी कि कैसे हमें पता चला कि हमने logarithmic function के लिए इंटेग्रल में कौन सा रूल यूज़ करना है। तो सिंपली यहाँ पे देखें, हमारे पास एक जनरल फंक्शन है लोगारिथमिक का और जब हम इसका डेरिवेटिव लेते हैं तो हमने कहा कि L N of x is equal to one by x, ये टर्म आपको याद होगी। नेक्स्ट अब जनरली हमारे पास फंक्शन है L N A x plus B. अगर हम इसका डेरिवेटिव लेना चाहें तो हम सबसे पहले one by given function a x plus b लिखेंगे, देन हम इस टर्म का डेरिवेटिव लेंगे। सेम एज इट इज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। तो जैसे कि आप लोगों ने डेरिवेटिव रिमेंबर कर लिया कि किस तरह आप लोग डेरिवेटिव लेते थे। देन आप देखते हैं हम कि किस रूल से हम इंटेग्रल लेंगे और वो रूल किस तरह बना। जी स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे हमने इस टर्म का डेरिवेटिव लिया तो हमारे पास ए आ गया, कांस्टेंट आ गया यहाँ पे हमारे पास। नेक्स्ट अब हमने यहाँ पे क्या किया, बोथ साइड इंटेग्रल लिया। यू नो इंटेग्रल और डिफ्रेंशिएट इनवर्स प्रोसेस है तो ये कटिंग हो जाएंगे। तो यहाँ पे हमारे पास टर्म आ जाएगी L N of a x plus b and then हमारे पास integral of this term and constant हम बाहर निकाल लेंगे। तो इस तरह हम लिखेंगे जब हमने बोथ साइड इंटेग्रल लिया तो हमारे पास ये टर्म आ गई। अब यहाँ पे देखिए हमें फाइंड करना है integral of a x plus b की वैल्यू। तो यहाँ पे हमारे पास integral of a x plus b जो है वो इक्वल आएगा L N of a x plus b divided by a. अब स्टूडेंट्स देखें कि जैसा कि हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था कि हमारे पास integration जो है वो इनवर्स प्रोसेस ऑफ डेरिवेटिव, हमारे पास अगर इंटेग्रल आए one by x d x तो इसका इंटेग्रल हमारे पास होगा L N x plus constant. इसे हमने डिस्कस किया था प्रीवियस वीडियो में भी कि हमारे पास अगर Derivative of l n x one by x है तो integration of one one by x l n x होगी। तो यहाँ पे हमारे पास जो गिवन फंक्शन बना है वो वन बाई एक्स की फॉर्म में बना है, तो इसकी integration हमारे पास एल एन ऑफ एक्स बनेगी। लेकिन integration में हम जब वेरिएबल का डेरिवेटिव लेंगे तो हमारे पास वन आएगा, तो वो यहाँ पे डिवाइड होगा। तो यहाँ पे सेम यही टर्म बनी कि l n of x divide by derivative. जब भी हमने logarithmic function की integration करनी है तो हमने वेरिएबल के डेरिवेटिव को डिवाइड करना है। सिंपली एक और बात मैं आप लोगों को बताती हूँ स्टूडेंट्स, यहाँ पे नोट करें कि हमारे पास derivative of this function product हो रहा है, लेकिन integration में क्या होगा कि इस फंक्शन का डेरिवेटिव हमारे पास डिवाइड होगा। सिर्फ ये बात आप लोगों ने नोट करनी है कि integration में हमारे पास derivative of this term divide होगा। स्टूडेंट्स, मैं एक एग्जांपल से आप लोगों को अगेन समझाती हूँ कि आप लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। लेट हमारे पास एक फंक्शन है, given function integral of l n x one by x. जब हमने integration करनी है तो सिंपली आप लोग देखें कि हमारे पास एक फंक्शन एफ ऑफ एक्स है जो कि एल एन एक्स है और एक फंक्शन वन बाई एक्स है जो कि एफ डैश ऑफ एक्स है। अब अगर हम इन, इन फंक्शंस की जगह इस टर्म को पुट कर दें, जैसे कि यहाँ पे मैंने किया है, देन हम क्या करेंगे, इस फंक्शन पे हम कहते हैं कि वन पावर है, अगर कोई भी नहीं है तो मीन वन पावर है, वन पावर है और मैं यहाँ पे पावर रूल यूज़ करना चाहती हूँ। तो आप लोगों ने पावर रूल डिस्कस किया है प्रीवियस वीडियो में कि यहाँ पे हमारे पास जिस फंक्शन का हम जिस फंक्शन को हम integrate करना चाहते हैं उसका डेरिवेटिव यहाँ पे मौजूद होगा प्रोडक्ट में, देन हम पावर रूल यूज़ कर सकते हैं। तो अब देखिए, अगर मैं एफ ऑफ एक्स फंक्शन है मेरे पास उस पर मैं पावर रूल यूज़ करना चाहती हूँ तो हमें पता है इसका डेरिवेटिव यहाँ पे मौजूद है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगी, पावर रूल यूज़ करूँगी, पावर रूल में एक पावर में ऐड करूँगी और उस पावर को डिवाइड कर दूँगी, तो इसकी मैं क्या कर लूँगी, integration कर लूँगी। नेक्स्ट मेरे पास ये आंसर आएगा। देन मैं कहती हूँ कि मैंने लेट किया था कि एफ ऑफ एक्स इक्वल है एल एन ऑफ एक्स की, तो यहाँ पे मैंने पुटिंग कर दी तो मेरे पास ये आंसर आ जाता है। अब सिंपली आप लोग देखें वन है और वन बाई एक्स है, मीन इस फंक्शन की पावर वन है और इसका derivative one by x function में गिवन है, तो देन आप लोग डायरेक्टली एल एन एक्स पर भी पावर रूल यूज़ कर सकते हो इस तरह। जैसे सिंपली आप लोगों ने यहाँ पे पावर रूल यूज़ किया है वैसे ही आप लोग डायरेक्टली भी कर सकते हो इस तरह।
यहाँ पे मैंने आप लोगों को सिर्फ समझाने के लिए बताया है कि अगर एक फंक्शन आप लोगों के पास गिवन है इंटीग्रल में और आप लोगों ने अब उसकी integration करनी है तो आप लोगों ने देखना है कि अगर गिवन फंक्शन का डेरिवेटिव प्रोडक्ट हो रहा है देन आप लोग पावर रूल यूज़ कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, मेरा मेन मकसद है इस वीडियो में कि मैं आप लोगों को बताऊं कि logarithmic function की integration किस तरह करनी है, उसका क्या रूल है। गिवन फंक्शन, सिंपली आप लोगों ने गिवन फंक्शन लिखना है और गिवन फंक्शन में जो आप लोगों के पास वेरिएबल टर्म यहाँ पे यूज़ हो रही है इस टर्म का आप लोगों ने डेरिवेटिव डिवाइड करना है। जैसे exponential function में हमारे पास ए एक्स है तो मैं इस टर्म का डेरिवेटिव लूँ तो वो डिवाइड हो जाता है। logarithmic function की integration करने के लिए ये रूल है।